हिमाचल प्रदेश में एक बार फिर से पश्चमी विक्षोब सक्रिय होने से मौसम खराब रहेगा चार, पांच और छे को प्रदेश में मध्युम उन्चाईवाले क्षेत्रों में बारिश वा उलावरिष्टी होने की मौसम विभाग ने समभावना जताई है मौसम विभाग के निदेशक मनमोहन सिंग ने कहा कि प्रदेश में पश्चमी विक्षोब के सक्रिय होने से ओलावरिष्टी, अंधर और बारिश हो सकती है वहीं दिन के तापमान में भी गिराव अटाएगी अभी तो जो एक वेस्टन डिस्टिमर्स अप्रोच कर रही है, तीन तरीक को कल से वेस्टन डिस्टिमर्स आएगी जिसकी वाशे मौसम जो आने वाले दोनों में खराब रहेगा आज भी जो एक सर्क्रिशन मनी हुए है, जिसकी वज़ा से जो कुछे के लाकों में बारिश हो सकती है और आज भी एक स्थानों बे अलाव रिस्टिमर्स होने की पॉसिविल्टी है लेकिन जो चार तरीक से जो डव्यूडी का फैक्टर वो ज्यादा रहेगा जो मोस्ट प्रेसर्जाज पर वारिश हो सकती है यहाँ पर तेज़ वायेँ चल सकती है और सात्में अला वरिस्टिविल्टी होने की पॉसिविल्टी है तो हमाचर अब अबदेश के जो मिध हील्ड़ वाले लाके है जिसमें डिस्टिक शिमला, सॉलन, सिरम और और साथ में मंडी, कांगडा, चंबा डिस्टिक्स हैं, यहां पे जो है वो प्रावबिल्टी जादा रहेगी और जो पाकी निचले आलाके हैं, वहां पे भी जो है, जो हमीरपूर, बिलासपूर, उन्ना डिस्टिक्स हैं, यहां पे भी थोड़ी पॉसिबिल्टी रहेगी, तो चार तरीक से जो temperature वो भी कम रहेंगे खास करके जो दिन के temperature उसमें काफी ग्रावट आएगी अभी जैसे पिछले दो दिन से थोड़ी सी धूप रहे थी बीच में और थोड़ी light बारिश भी हुई लेकिन जो temperature अगा चला गया लेकिन अभी आने वाले जो दिन होगे चार तरीक से जो temperature दोवारा से जो है वो काफी डाउन रहेंगे तो कब तक मौसम खराब रहने वाला अभी यह मौसम जो साथ तरीक तक खराब रह सकता है और उसके बाद में भी जो इस फार जो WD की फ्रीकंसी थोड़ी सी जादा है तो दोवारा से फिर western disturbance को पूच कर सकती है अगर हम weekly focus देखे चार वीक की तो जो first week है उसमें एक से लेकर साथ तरीक तक जो थी बारज सोड़ी जादा थी और उसके बाद जो अगले weeks आएंगे तीन weeks उसमें कम रहेंगे Bureau Report City Channel शिमला